हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं Anuradha, a health care professional, और आप देख रहे हैं Anuradha Care channel. Pregnancy एक नौ महीने का सफ़र होता है जिसमें आप बहुत कुछ एक्सपीरियंस करते हैं। कुछ एक्सपीरियंस सुखद होता है, वंडरफुल होता है, लेकिन कुछ एक्सपीरियंस डरावना होता है या फिर हॉरिबल होता है। जब आप कंसीव करते हैं तो आपके शरीर में बहुत ज़्यादा चेंजेस आते हैं, आपके हार्मोन में उतार चढ़ाव आते हैं। इस चेंजेस के वजह से और हार्मोन के उतार चढ़ाव के वजह से आपको कुछ अनप्लीजेंट सेंसेशन भी महसूस हो सकता है। ये जो अनप्लीजेंट एक्सपीरियंस होते हैं प्रेगनेंसी में, उनमें से एक है आपका वेजनल डिस्चार्ज में तेज़ी से चेंजेस आना। सो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रेगनेंसी के दौरान होने वाले वेजनल डिस्चार्ज के बारे में। कौन सा वेजनल डिस्चार्ज नॉर्मल होता है, कौन सा वेजनल डिस्चार्ज एबनॉर्मल होता है, इसके बारे में हम डिटेल्स में जानेंगे। स्पेशली हम बात करेंगे प्रेगनेंसी के दौरान होने वाले येलो डिस्चार्ज के बारे में, क्योंकि आप लोगों ने ये रिक्वेस्ट की है कि प्रेगनेंसी के दौरान होने वाले येलो डिस्चार्ज के बारे में बताने के लिए। सो ये वीडियो आपके रिक्वेस्ट पर ही मैं बना रही हूँ, तो अंत तक ज़रूर देखिएगा। अगर अभी तक आपने Anuradha Care चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है या फिर चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी हिट कीजिए ताकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको आगे भी चलकर मिलती रहे। तो पहले हम जानते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान वैजिनल डिस्चार्ज के पीछे क्या कारण है। देखिए फ्रेंड्स, जब आप कंसीव कर लेते हैं तो आपके शरीर में हार्मोन का उतार चढ़ाव लगा रहता है और आपका जो एस्ट्रोजन का लेवल है वो अचानक से बढ़ जाता है। ईस्ट्रोजन का लेवल अचानक से बढ़ने के कारण आपका जो वेजनल एरिया है उसका आसपास के एरिया में जो ब्लड फ्लो है वो भी बढ़ जाता है। सो वेजनल एरिया में ब्लड फ्लो बढ़ने के कारण वो वेजनल सिक्रेशन भी ज़्यादा बढ़ जाता है, इसीलिए आपका वेजनल एरिया और सर्विक्स एरिया में सिक्रेशन बढ़ जाता है। सो आपका जो वेजनल डिस्चार्ज है उसका जो अमाउंट है या फिर वॉल्यूम है वो भी बढ़ता है। लेकिन डरने वाला भी बात नहीं है, ये बिल्कुल नेचुरल प्रोसेस है, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान आपका वेजनल एरिया और सर्विक्स एरिया को क्लीन रखने के लिए उसका जो डेड सेल होता है या फिर जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है उसको क्लीन आउट करने के लिए ये नेचुरल प्रोसेस है। सो, जब आप प्रेगनेंसी कंसीव कर लेते हैं तो अचानक से ही आपका जो वेजनल डिस्चार्ज होता है वो बढ़ जाता है। इसीलिए वेजनल डिस्चार्ज इंक्रीज होने को प्रेगनेंसी का एक अहम सिम्टम्स में भी माना जा सकता है। लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान वेजनल डिस्चार्ज का जो वॉल्यूम है, जो कंसिस्टेंसी है, वो कलर है, वो टाइम टू टाइम चेंज होता है। इसीलिए ज़्यादातर महिलाएं परेशान रहते हैं कि कौन सा डिस्चार्ज नॉर्मल है, कौन सा डिस्चार्ज एबनॉर्मल है। सो पहले हम जानते हैं कि कौन सा डिस्चार्ज नॉर्मल है। अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान thin, clear, milky white discharge हो रहा है जिसमें कुछ ऑर्डर नहीं है, कोई भी स्मेल नहीं है, कोई भी बदबू नहीं है और बिल्कुल पानी जैसा चिपचिपा भी हो सकता है, तो ये बिल्कुल भी नॉर्मल है। अगर ये डिस्चार्ज थोड़ा सा येलोइश, स्लाइट येलोइश या फिर येलोइश वाइट या फिर एग वाइट का तरह जैसे भी हो रहा है और उसमें थोड़ा सा स्वीट स्वीट स्मेल आ रहा है तो ये भी नॉर्मल है। लेकिन अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपको येलोइश डिस्चार्ज हो रहा है जिसका कि कलर थोड़ा डार्क येलो है, नॉट लाइट येलो, थोड़ा डार्क येलो कलर का है या फिर ग्रे कलर का है या फिर ग्रीनिश कलर का है, तो ये इंडिकेट करता है कि आपको वैजिनल इन्फेक्शन है। जनरली प्रेगनेंसी के दौरान वैजिनल इन्फेक्शन कॉमन होता है, जो कि आइदर ईस्ट की वजह से हो सकता है या फिर बैक्टीरिया के इन्फेक्शन से भी हो सकता है या फिर आपको सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ भी हो सकता है। सो, आप कैसे पहचानेंगे कि ये जो डिस्चार्ज हो रहा है वो आपको इन्फेक्शन की वजह से हो रहा है या फिर नहीं? अगर आपका जो वैजिनल डिस्चार्ज का कलर गाढ़ा येलो यानी कि डार्क येलो कलर का है, उसमें से तेज़ बदबू आ रहा है, उसमें कुछ अनप्लीजेंट स्मेल आ रहा है, साथ ही साथ आपको इचिंग हो रहा है, बर्निंग सेंसेशन हो रहा है, आपके जो प्राइवेट पार्ट है उसमें दाने दाने जैसा निकल आया है, जब आप पेशाब करने जा रहे हैं या फिर यूरिनेट करने जा रहे हैं आपको बर्निंग सेंसेशन आ रहा है, सो ये क्लियरली इंडिकेट करता है ईस्ट इन्फेक्शन को या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन। इसके अलावा अगर आपका जो वेजिनल डिस्चार्ज है वो कॉटेज चीज़ यानी कि छेने के जैसा भी हो रहा है तो ये भी इंडिकेट करता है कि आपको शायद ईस्ट इन्फेक्शन है या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। तो प्रेगनेंसी के दौरान अगर इस टाइप का डिस्चार्ज आपको हो रहा है तो आप इसे नज़रअंदाज बिल्कुल ना कीजिए, क्योंकि ये जो ईस्ट इन्फेक्शन है या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है प्रेगनेंसी के दौरान अगर आप इसे ट्रीटमेंट नहीं कराएंगे तो ये सर्विक्स के थ्रू आपके प्लासेंटा तक पहुंच सकता है और साथ ही साथ आपके एमनियोटिक फ्लूइड को भी इन्फेक्ट कर सकता है, जो कि आपके लिए और साथ ही साथ आपके बच्चे के लिए ख़तरनाक हो सकता है। सो, यहाँ पर मैं आपको एक एडवाइस देना चाहूँगी कि अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपको कुछ येलोइश डिस्चार्ज हो रहा है जिसमें कि जो स्मेल आ रहा है या फिर आपको ग्रेइश टाइप का कुछ डिस्चार्ज हो रहा है, ग्रीनिश टाइप का कुछ डिस्चार्ज हो रहा है, उसमें से स्मेल आ रहा है, आपको इचिंग हो रहा है, बर्निंग हो रहा है, तो बिना देरी किए आप अपने गायनेकोलॉजिस्ट को एक बार ज़रूर कंसल्ट कीजिए। प्रेगनेंसी के दौरान कोई भी लापरवाही आपको भारी पड़ सकता है, इसीलिए यूट्यूब में सर्च करने के बजाय आपको अपने गायनेकोलॉजिस्ट तुरंत ही कंसल्ट करना चाहिए। जितने जल्दी आप वो ट्रीटमेंट कराएंगे उतना जल्दी आपके लिए, आपके प्रेगनेंसी के लिए और आपके बच्चे के लिए बेहतर रहेगा। सो, मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो में आपका सवालों का जवाब मिल गया होगा कि प्रेगनेंसी के दौरान येलो डिस्चार्ज क्यों होता है और इसके पीछे क्या कारण है। और एक बात यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर आप अभी प्रेग्नेंट है और थर्ड ट्राइमेस्टर में है और आपका ड्यू डेट अभी नज़दीक आने वाला है, तो अगर आपको येलोइश डिस्चार्ज हो रहा है जो कि बिल्कुल थीन एकदम वाटर जैसा, जिसके कि यूरिन के जैसा अगर आपको कुछ डिस्चार्ज हो रहा है तो ये एमनियोटिक फ्लूइड का लीकेज या फिर पानी फटने पर भी हो सकता है। तो इस केस में भी तुरंत आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। लेकिन अगर आप अभी अर्ली स्टेज ऑफ प्रेगनेंसी में हैं और आपको डार्क येलो इस डिस्चार्ज हो रहा है और उसमें से स्मेल आ रहा है तो आपको बिना देरी के आप अपने डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट कीजिए और अपना ट्रीटमेंट शुरू करवाइए। और आपके जानकारी के लिए मैं ये भी आपको बता दूं कि ये जो यीस्ट इन्फेक्शन है और ये जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है ये इजीली ट्रीटेबल है। आपको डॉक्टर कुछ क्रीम्स या फिर एंटीसेप्टिक्स देंगे जिससे कि ये जो इन्फेक्शन है वो इजीली ट्रीटेबल हो सकता है। कुछ टिप्स मैं आपको यहाँ पर देना चाहूँगी प्रेगनेंसी के दौरान जो यीस्ट इन्फेक्शन या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन इसको अवॉइड करने के लिए। जब भी आप पैंटी यूज़ कर रहे हैं कॉटन पैंटी का ही यूज़ कीजिए। अगर आपका डिस्चार्ज ज़्यादा हो रहा है तो आप पैंटी लाइनर का यूज़ कीजिए। अपने प्राइवेट पार्ट को हमेशा ही क्लीन रखिए, एरिएटेड रखिए और थोड़ा लूज़ कपड़े पहनिए जिससे कि आपका जो इन्फेक्शन है वो भी कंट्रोल में रह सके। तो कैसा लगा आपको वीडियो ज़रूर बताएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा। सो और एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ फिर मिलती हूँ। तब तक के लिए stay healthy and stay happy. अगर फिर भी आपके मन में कोई भी सवाल है तो मुझे कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर लिखिएगा, मैं आपके सारे सवालों के जवाब देने की कोशिश करूँगी। सो तब तक के लिए stay healthy and stay happy.